तो एपिसोड की सुरुबात में दिखाते हैं कि जोरो को अपने लंच टाइम को भी सेक्रिफाई करके संसुकिन के पास जाना पड़ता है और वो जाते हुए सोच रहा था कि कैसे उसका पूरा जिंदिगी बदल गिया जो वो चाहता था वो उससे ना मिलकर एक इस्टोकर लड़की मिली होती है यही सब सोचते हुए वो उसके पास लैबरीरे में चला जाता है संसुकिन उससे वहाँ देखकर उससे पूछती है तो तुम आही गए जोरो कहता है कि मेरे पास और कोई चारा भी तो नहीं था वो उससे पूछती है कि तुम उन दोनों की मदद कैसे कर रहे हो जोरो उससे बताना शुरू करता है और सीन फ्लैस्पेक में चली जाती है जहाँ पर हीमा दो मोवी के टिकट खरीद कर जोरो को देते हुए कहते है कि उससे एक ऐसा सिच्वेशन क्रियेट करना है जिससे वो और वोका दोनों एक साथ मोवी देखने जा सके ये सुनकर जोरो उससे कहता है तुम खुदी जाकर उससे क्यों नहीं पूछ लेती हो इसके जवाब में वो कहते है कि वो मेरे लिए बहुत ही ज़दे इंबरेसिंग होगा जिस से जोरो का दिमाग बहुत ही ज़दा खराब हो रहा होता है और वो उससे कहने की बादेकी कोसेश करता है कि तुम खुछोगे तो ज़्यादा अच्छा रहेगा लेकिन वो उसकी कोई भी बात ना सुनते हुए उसके गले लग जाती है और कहते हैं कि वैसे भी तुम उसके बेस्ट फेंड हो तुम कर सकते हो इसलिए जोरो मान जाता है अगली सिन में दिखाते हैं कि जोरो जाकर ओका से कहता है कि उसके पास दो मुवी के टिकेट है लेकिन मैं यह मुवी पहले ही देख चुका हूँ इसलिए क्यों न तुम किसी और के साथ चले जाओ जैसे की हीमा तब ही वहाँ पर हीमा जल्दी से आ जाती है और उसे इतना जल्दी आते देख जोरो अपने मन में कहता है कि तुम कुछ जाधा ही जल्दी आ गई हो तब ही ओगा एक टिकेट हीमा को देते वे कहता है तुम इतना ज़्दा खुष हो चुकी हो कि तुम बिल्कुल स्पीचलेस ही हो गई हो और आगे कहता है कि तुम्हें तो जोरो को थैंक्स बोलना चाहिए और एक बर फिर से हिमा जोरो के तरफ आसा भरी नज़रों से देखने लगती है जिससे उसका दिमाग बहुत ही ज़दा खराब हो रहा होता है लेकिन वो फिर भी सिच्वेशन को किसी तरीके से संभालते हुए कहता है कि अगर ऐसी बात है तो क्यों न तुम दोनों ही एक साथ चले जाओ क्योंकि तुम दोनों को तुम्हारे कलब के कारण हार्डली टाइम मिल पाता है ये सुनकर हिमा कहते कि मैं त्यार हो वैसे भी मैं कई दिनों से बाहर नहीं गई हूँ इसके लिए ओगा मान जाता है इसलिए हिमा उसे थैंक्स बोल भी होती है ओगा कहते है तुम्हें तो जोरो को थैंक्स कहना चाहिए हिमा कहते है कि मैं उसे पहले थैंक्स बोल चुकी हूँ ये सुनकर उसे थोड़ा सा अजीब लगता है लेकिन वा मान जाता है इसके बाद कोस्मोस जोरो को अपने पास बुलाती है और उसके हाथ में लंच देखकर जोरो समझ जाता है और खुदी उसका प्लान बता देता है कि तुम चाहते हो कि मुझे एक ऐसा सिच्वेशन क्रिये वैसे भी तुम उसका बेस्ट फेंड़ो इस भी तुम कर सकते हो ये सुनकर वो उसकी भी हेल्प करने के लिए रेडी हो जाता है इसके बाद जोरो ओगा को अपने साथ कुछ समान लेकर कांसिल रूम में लेकर जा रहा होता है तब ही वहां पर कोस्मोस अपना लंच लेकर जाती है उससे देखकर जोरो अपने मन में कहता है कि सबसे पहले वह नेचुरली कनवर्सेशन स्टार्ट करेगी और मैं मौका देखकर उन्हें लंच के लिए इनवाइट कर दूंगा वहीं पर कोस्मोस इतना जादा नर्वस हो जाती है कि सोच कुछ और रही होती है और बो के लिए ही इनवाइट करने आई हूं लेकिन ओगा मना कर देता है तभी जोरो कहता है कि यह हमेशा थोड़ा सा जादा लेकर आती है इसलिए तुम चिंता मत करो और कोस्मोस कहने लगती है कि वैसे भी मैं तुमारा फेबरेट डिस लेकर आई हूं इसलिए ओगा मान जाता ह लेकिन वो जोरो को भी अपने साथ इनवाइट कर देता है जिससे कोस्मोस को बहुत ही बड़ा वला सौक लगता है लेकिन जोरो मना कर देता है कि मैं लंच टाइम में पहले ही किसी दूसरे लड़की से मिलने का प्लान बना चुका हूं यह बोलकर वो वहां से भाग जाता ह अब सिन प्रेजन टाइम में आता है जहां पर वो सब कुछ संसुकिन को यह सब बता रहा होता है संसुकिन उससे कुछ कहने ही वाली होती है लेकिन वो नहीं कहती है इसलिए वो उससे पूछता है तुम कुछ कहने वाली थी न वो कहते है कि मेरे पास अभी पूरा सबूत न निकाल लो, ताकि हम लोग कुछ और टाइम एक साथ विता सकेंगे, जो रो कहता है बिलकुल नहीं, एक बार ये सब जब खतम हो जाएगा, तो मैं एक लड़की से मिलूँगा, जिसका दिल बहुत बढ़ा हो, और दिल से बढ़ा कुछ और हो, और मैं उसके साथ बहुत मजे क करूंगा, ये सुनकर वो कहती है, इसका मतलब मुझसे है न, जो रो कहता है बिलकुल भी नहीं, तुम तो बिलकुल होई ही नहीं सकती हो, तब ही वो कहती है, तुम उन दोनों की मदद इसलिए कर रहे हो, ताकि उन में से एक तुम्हें मिल जाए, लेकिन क्या होगा, अगर और ओगा पहले से किसी लड़की को पसंद करता हो तो, ये सुनकर जोरो का बहुत ही बड़ा वाला सौक लगता है, क्योंकि वो इसके बारे में सोचा ही नहीं होता है, इसलिए वो उससे कहती है, अब जब मैंने तुम्हें इतना बड़ा चीज बता कर तुम पर इतना करें दिया है, तब तुम्हें मेरी मदद करनी होगी, जोरो पुछते मदद कैसी मदद, वो बताते है कि Student Council Library Inspection में तुम्हें मेरी मदद करनी होगी, इसके बाद दिखाते हैं कि जोरो ओगा के बारे में ही सोचते वे उसके पास जा रहा होता है, वहें पर ओगा को दिखात जोरो काता है बस ऐसे ही, जोरो उसका best friend होने के कारण वो उसे बताने के लिए मान जाता है, बट यहां पर नहीं कि वहाँ पर बहुत सारे लोग होते हैं, इसलिए वो उसे बाहर लेकर जा रहा होता है, जहां पर पहले से ही एक bench रखा होता है, उस bench को देखकर जोरो किता फ मिलेगी, तब ही ओगा कहना सुरू करता है, कि मैं किसी को पसंद करता हूँ, जब भी मैं उसके बारे में सोचता हूँ, मेरा दिल बहुत ही जोरो से धढ़कने लगता है, लिकिन सिर्फ उसे हर दियन देखने से ही, मुझे बहुत ही ज़दे खुसी मिलती है, यह सुनकर जो जोरो अपने मन में कहा रहा होता है, कि उन दोनों के दरफ तुम्हारे साथ उसी दिन होना था, वो आगे कहता है कि उस दिन हारने के बाद मैं सब के सामने तो मैंने कंट्रोल कर लिया था, बट मैं अकेले में बहुत ही ज़दा रो रहा था, क्योंकि मैं चाहता था कि लोग मुझे रोते हुए ना देखे इतना सुनकर जोरो अपने मन में कहता है कि तुम पहले ही इस्ट और वेस्ट डायरेक्शन से दो लोग देखे जा चुके हो वहीं पर ओगा अपने बात को कंटीनिव करते हुए कह रहा होता है कि रोने के बाद मैं साउथ डायरेक्शन से जा रहा था क्योंकि वह वाले एकजिक्ट में कम भीड़ थी और वहीं पर मैं उससे मिला था जो मुझसे कही थी कि तुम्हारे जैसा परसन जो की काइंड इस्ट्रोंग और लोगों के सामने अपने आसुर को कंट्रोल कर से वह अगली बार जरूर जितता है और उसी वक्त मुझे उससे प्यार हो गया था है वहीं पर जोरो अपने मन में कह रहा होता है कि आखिर वहँ पर क्या रहे थी तब यूगा आगे कहते है कि मुझे पता है कि यह थोड़ा सा प्थेटिक है but क्या तुम हम दोनों को एक करने में हमारी मदद कर सकते हो लेकिन इस पर जोरो मना कर देता है और अपने मैंन में कहता है कि अगर मैंने इसके help करना शुरू भी कर दिया और उन दोनों का पता चल गया तो वो दोनों मुझे खतम कर देंगी तब यो ओगा कहते कि अब इतना जिदा मतलबी भी मत बनो फ्लीज मेरी मदद करो भाई मुझे पता है कि तुम सपूर के साथ टाइम भिता रए हो जोरो कहता है लेकिन मैं hardly है हूं उसके साथ बात कर पाता हूं और वो उसे मना कर देता है और वहांसे जान ही वाला होता है कि वो उसे रोक कर बेस वोल से रिलेटेट एक सवाल पुछता है जिसका जोरो बिल्कुल सही एंसर देता है जिससे ओगा खुश हो जाता है इसके बाद जोरो वहां से जाते हुए सोच रहा होता है कि मेरे पास अब दो रास्ते है पहला कि मुझे उन दोनों के हेल्प करते रहना चाहिए लेकिन जब भी मैं ओगा के बारे मुझे सोचता हूँ तो मेरे पास एक दूसरा रास्ता भी आ जाता है तब ही वो संसुपिन के पास पहुँच जाता है जो उसे देखकर कहती है मुझे लगा नहीं था कि तुम भी मुझे कभी बुला सकते हो अपने से मिलने के लिए तो तुमने मुझे यहां क्यों बुलाया है वहीं पर जो रोग बताते हुए थोड़ा से हिच्च की चारा होता है इसलिए वो उससे कहती है साय तुमें मेरा कुकीज बहुत ज़्यदा पसंद आया है इसलिए तुम और चाहते हो ना तब ही जो रोग कहा देता है कि तुम ओगा के बारे में क्या सोचती हो वो उससे पुछते कि आखिर तुमारा मतलब क्या है जो रोग कहता है कि मैं बस ये कहने की कोसिस कर रहा हूँ कि बस एक बार उसके बारे में सोचो साय तुम उससे एकसेट कर लो लेकिन वो मना करते हुए कहते है कि कभी भी नहीं मैं सरफ एक ही परसन को पसंद करती हूँ और उसी के साथ हमेशा रहना चाहती हूँ और वो अभी मेरे सामने खड़ा है जो रोग उससे कहने की कोसिस कर रहा होता है कि तो किसी और को भी ट्राइ कर सकती हो जैसे की होगा लेकिन वो उसके बात को वहीं पर रोक कर उस पर चिलाती है बस बहुत हुआ जिससे वो थोना सा डर जाता है और वहाँ खड़े कुछ लोग कह रहे होते हैं कि अभी अभी क्या हुआ कहीं उसने सांसुकिन को डेट पर तो चलने करें नहीं पूछा ना कितना बेकार टेस्ट है उसका वहीं पर जोरो अपने मन में कह रहा होते हैं कि मैं तुम लोग को अब बातों से अगरी करता हूँ लोग सांसुकिन से इसलिए दूर रहते हैं क्योंकि ये थोड़ी से अजीब है किसे से ज्यादा बातें नहीं करती है लोगों से दूर रहती है और कोई भी दोस्त इसका नहीं है तब ही वो जोरों से कहते हैं कि तुम इतना ज़िदे क्रूएल चीज कैसे कह सकते हो मैं सिर्फ चाहते हूं कि तुम मेरे साथ रहो और मेरा यमी कुगिश खाओ तब ही वहाँ पर ओगा आते हुए जोरों से कह रहा होता है कि क्या चल रहा है जोरो उसे वहाँ देखकर बहुते ज़दा डर जाता है क्योंकि वो कुछ दिर पहले कहा होता है कि वो सांसुकिन से बात बात नहीं करता है वहीं ओगा उसे उसके साथ देखकर कहाता है कि तुम इसके साथ क्या कर रहे हो अब ये मत कहना है कि तुमने मुझसे उस फक्त जूट बोला था जोरो उससे समझाने की कोसिस करने लगता है लेकिन वो कुछ भी अच्छे से समधान नहीं पा रहा होता है वहीं पर ओगा उससे कह रहा होता है कि चलो अब कुछ कहो भी वैसे भी हम लोग best trend है तभी समसुकिन उससे बचा लेती है ये बोलकर ये मेरे पास school के बाद library inspection के लिए कुछ बताने आया था ये सुनकर वो दोनों ही थोड़े से सोख्ष हो जाते है और जोरो अपने मन में कह रहा होता है कि मैंने कभी सोचा नहीं था कि ये मुझे बचा लेगी ओगा कहता है लेकिन तुम लोगों को देखकर तो लग रहा था कि मामलग को जादा ही serious है वो कहते हैं कि जादा लोग library का यूज नहीं करते हैं इसलिए हम लोग उसे बंद करने के बारे में बाते कर रहे थे ये बोलकर वो वहां से जाने लगती है कि तभी ओगा उसे रोक कर उसे पूछ लेता है कि क्या तुम दोना सिर्फ student council और library का जरी ही connected हो वहां और goodbye घटिया जोरो बोलकर वहां से चली जाती है और ओगा उससे माफी मांग रहा होता है कि मैंने बेकार में तुम लोगों पर सक किया था वहीं पर जोरो उससे कुछ बताने की कोसिस कर रहा होता है लेकिन वह उसका कोई भी बात ना मानकर वहां से चला जाता है तभी जोरो देखता है कि सांसु कुई अपना कुकिच वहीं पर गिरा कर चली गए होती है और जब जोरो उससे मेसेच करके फिर से मिलने के लिए बुलाया होता है तो वो रिपलाई करती कि अब तुम्हें लाइबरेरी में भी आने की कोई जरूरत नहीं है और ये भी रिपलाई करती है कि आज से अगले विक के मंडे को तुम जरूर आना क्योंकि कुछ बहुत ज़्यादे इंट्रेस्टिंग होने वाला है इसलिए जोरू कुछ दिनों तक लाइबरेरी नहीं गया और अपना फ्री टाइम उन दोनों का ही हल्प करने में बुजार दिया और जब वो उससे पूछता है कि क्या हुआ तो वो बताती है कि ओगा उससे help मांग रहा है उससे और सांसुकिन को एक करने के लिए और मैं student council के president होने के कारण मैं सांसुकिन की थोड़ी से close हूँ इसलिए मैं मना नहीं कर पाई और उससे पूछते है कि तुम जानते थे ना कि वो कैसा फिल कर रहा है जोरो काते है कि हां मैं जानता था तब ही वो उससे कहना सुरू करती है तो तुमने मुझे क्यों नहीं बताया वो कहता है क्यूंकि मैं नहीं जानता था कि तुम कैसा फिल करती तभी Cosmos रोने लगती है और उससे कहती है तो यही सचा ही है जोरो को कुछ भी समझ में नहीं आरा होता है आक़र वो कहा क्या रही है वो अपने बात को continue करते हुए कहती है कि ओगा ने मुझसे कहा कि जब मैंने जोरो से advice मांगा था तब उसने कहा था कि उसके साथ काम करो जिस पर तुम पूरा विश्वास करते हो इसलिए हो मुझसे help मांग रहा है जोरो उससे कहने के भी कोसिस करते है कि मैंने ऐसा कुछ भी नहीं कहा था लेकिन वो सुनने को त्यार नहीं उससे कहरी होती है कि जूट बोलना बंद भी करो और आगे कहते है कि जब वो तुमसे baseball का example देकर पूछा था तब तुमने एक सोचने लायक और बहुत ही अच्छा आंसर दिया था अब जोरो यहां पर समझ जाता है कि यहां पर बहुत ही बड़ी misunderstanding हो गया है क्योंकि जोरो का लगा था कि ओगा बस baseball से related एक question पूछ रहा है उससे यह पता ही नहीं था कि वो उसे real life में यूज करने वाला है तब ही कोस्मस उससे कहती है कि लगता है कि अब तुम्हें समझ में आ गया है कि आखिर मैं क्या कह रही हूँ जोरो उससे समझाने की भी कोसिस करता है कि बहुत बड़ा misunderstanding हो गया है लेकिन वो सुनने को त्यार नहीं उससे कहती है कि और कितना जुट बोलोगे तुमने मेरा भरोसा तोड़ दिया ये बोलकर वो वहां से जाते हुए कहती है कि अब मुझे तुमारी कोई भी जरूरत नहीं है अब मैं ओगा की मदद करने जा रही हूँ उससे जीव दिलाने के लिए और वो भी उससे गुट बाई कुरू और घटिया जोरो बोलकर वहां से चली जाती है और जोरो वहां पर बैठ कर कुछ सोची रहा होता है कि तभी उससे हीमा मेसेज करके कल मिलने के लिए बुलाती है और कल जब जोरो उसके पास जाता है तो वो भी उससे बिल्कुल सेम चीज़े कहती है और अपना रीजन बताती है कि कैसे वो संसों के इनके क्लोज है वहें पर बैठा जोरो सोच रहा था कि मुझे पता था कि यहाँ पर भी कुछ ऐसा होने वाला है वैसे ओगा कैसे इन दोनों से मदद मांग सकता है तभी हीमा उसे पूछती है तुम ऐसा कैसे कर सकते हो तुमने मुझे क्यों नहीं बताया अब जोरो यहाँ पर कल वाला ही गलती ना करते हुए यह कहता है कि मुझे नहीं पता था कि तुम कैसा फील करोगे और ये भी बता देता है कि वो मुझे से एडवाइस मांगा था और मैंने उसे एडवाइस दे भी दिया था लेकिन मुझे लगा था कि वो बेसबोल के बारे में बाते कर रहा है तभी वो कहते है कि तुम बहुत बड़े जूटे हो उसने मुझसे कहा था कि तुम इतना ज़्यदा ओसम फ्रेंड हो कि जब मैंने वेस्पोल को लेकर बाते करना शुरू किया था तभी वो समझ गया था कि मैं किसके बारे में बाते कर रहा हूँ वहीं पर जोरो ये सब बाते सुनकर अपने मन में कह रहा होता है कि चीजे और कितना ज़्यदा बरवाद हो दी और वो उससे समझाने की भी कोसिस करता है बट वो सुनने के त्यार ही नहीं होती है और वो अपने मन में चिला रहा होता है कि अरे कोई मुझे पर विश्वास क्यों नहीं कर रहा है लेकिन इस बर वो सिच्वेशन को अपने हाथ से नहीं निकलने दे सकता था इसलिए वो उससे कुछ तो कहने ही वाला होता है कि तभी वो उससे तक्या समार कर वहां से जाते हुए कहती है कि अब मुझे तुमारी कोई भी जरूरत नहीं है तभी ओगा आकर उससे पुछते है कि क्या हुआ आज तुम पहले जैसे बिल्गल भी नहीं लग रहे हो कुछ हुआ है तो मुझे बता सकते हो ये बोलकर वो वहां से चला जाता है तभी सांसो कीम जोरों को मैसेज करके कहती है कि आज ही अगले विक का मंडे है इसलिए जोरों वहां पर चला जाता है और उससे पूछता है कि क्या है क्यों मुझे परिशान कर रही हो वो कहती है कम से कम मुझे तो ऐसे बाते मत करो और आगे कहती है कि मैं जितना सोची थी चीज़े उससे भी ज़्यादे इंट्रेस्टिंग होते जा रहा है वैसे भी तुमने इतना मेहनत किया उन दोनों को सपोर्ट करने के लिए लेकिन सब कुछ बेकार हो गया इसका मतलब लास्ट में तुमारा इतना ज़्यदा टाइम बरबाद हो गया और आखिर में मैं बस इतना ही कहना चाहते हूं कि मुझे उनके लिए बहुत बुरा लग रहा है क्योंकि अगर वो लोग उससे सच्चा प्यार करते तो ऐसे तुरें तुमसे छोड़ नहीं देते हैं लेकिन उससे भी इंपोर्टन्ट ये है कि आगे क्या होता है तभी वहां पर ओगा कोस्मस और हीमा आ जाती है और सांसुकिन को छोड़कर चारों एक दूसरे को देखकर बहुत ज़्यदा सॉक्ट हो जाते हैं और इसी के साथ ये एपिसोड यहें पर खतम हो जाता है